हेलो मेरे प्यारे बच्चों, a very good morning to all of you. कैसे हैं आप सभी? डाउटनट लाइव में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। तो भाई घड़ी में सुबह के सात बज चुके हैं, अमित सर आ चुके हैं और हमारी क्लास जो है वो शुरू हो चुकी है। तो एक बार जल्दी से पहले सारे बच्चे अपनी यस सर लिख करके अटेंडेंस लगाइए, जल्दी से जल्दी से बेटा यस सर लिखो और अपनी अटेंडेंस लगाओ। बच्चों आज की जो हमारी ये क्लास है वो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि हीरोन का सूत्र आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो भाई कल होली थी, सबने कल बहुत मस्ती से मजे के साथ होली खेली है। एक बार मेरी ओर से आप सभी बच्चों को फिर से होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Happy Holi to all of you. तो प्यारे बच्चों अब जो हमारा ये चैप्टर है हीरोन का सूत्र, चलिए इसे शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले तो बच्चों मैं आपको बता दूं निर्भय बैच के बारे में। ये जो निर्भय बैच है बेटा, ये क्लास नाइन्थ के लिए बिल्कुल एकदम फ्री कोर्स है। इस निर्भय बैच में आप निर्भय होकर पढ़ाई कर सकते हो और जब आप पढ़ाई करोगे तो आप हर प्रकार के भय से निर्भय हो जाओगे। तो इसीलिए प्यारे बच्चों हम बात करेंगे मंडे टू सैटरडे जो आपकी दो बजे क्लास होती है डेली, ये निर्भय बैच के लिए होती है और ये सभी आपके प्यारे प्यारे अध्यापक, सभी टीचर्स जो आपको पढ़ा रहे हैं, रुचि कटियार मैम, बिलाल सर, आपके अपने आपके दुलारे अमित सर, उसके बाद है आपकी पूजा मैम, निष्ठा मैम और राधिका मैम। चलिए तो बात करते हैं निर्भय बैच के टाइम टेबल की। क्या है निर्भय बैच का टाइम टेबल? ये तो पता है हमें कि रोज दो बजे क्लास होती है, लेकिन किस दिन कौन सी क्लास होगी ये बात है। अब भाई हमें पता है कि रोज दो बजे क्लास होती है, टू पी एम डेली, ठीक है, लेकिन किस दिन कौन सी क्लास होगी? तो बच्चों मंडे को क्लास होगी विज्ञान की, फिर ट्यूसडे को क्लास होगी गणित की, फिर वेंसडे को क्लास होगी फिर से विज्ञान, फिर आपकी थर्सडे को क्लास होगी अंग्रेजी की, और फ्राइडे को क्लास होगी विज्ञान की, और सैटरडे को क्लास होगी सामाजिक विज्ञान की। बेटा विज्ञान की यहाँ पर तीन दिन क्लास लगी है, वो इसलिए क्योंकि एक आपका जीव विज्ञान है, एक भौतिक विज्ञान है और एक रसायन विज्ञान है। तो एक दिन आपको निष्ठा मैम पढ़ाएंगी, एक दिन आपको रुचि कटियार मैम पढ़ाएंगी और एक दिन आपको पूजा मैम पढ़ाएंगी, ठीक है। अब ये आपस में शफल हो सकता है, है ना, कि एक दिन निष्ठा मैम, एक दिन पूजा मैम और एक दिन रुचि मैम, ठीक है। तो ये मैं आपको बता दिया। बाकी मैथ्स के लिए मैं हूं ही, और सामाजिक विज्ञान के लिए बिलाल सर हैं, और अंग्रेजी जो है उसके लिए राधिका मैम है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बेटा। जैसे आज क्या है, आज है आपका सैटरडे, तो शनिवार को किसकी क्लास होगी? सैटरडे को दो बजे, आज दो बजे सामाजिक विज्ञान की क्लास है, ठीक है, तो आना मत भूलना। चलो अब आगे बढ़ते बच्चों, बात करते हैं हीरोन के सूत्र की। अच्छा बच्चों एक बात बताओ, हमें हीरोन के सूत्र की जरूरत क्या पड़ी? जब हमारे पास त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र था तो हमें हीरोन के सूत्र की क्या जरूरत पड़ी?
और हीरोन जी ने ऐसा कौन सा सूत्र दिया, बात ये आती है। तो बेटा देखो, जैसे मुझे इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, अब मुझे दिख रहा है कि ये जो त्रिभुज है ये तो कैसा त्रिभुज है, ये तो समकोण त्रिभुज है। देखो ये तो कैसा त्रिभुज है बेटा, ये तो समकोण त्रिभुज है। तो हमने यहाँ पर बोला, <clears throat> हमने क्या बोला कि भाई ये तो समकोण त्रिभुज है। तो जब ये समकोण त्रिभुज है, इसमें पांच सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, ये क्या है, इसकी भुजाएं हैं, ठीक है, पांच, बारह और तेरह, कोई दिक्कत नहीं है। तो पांच सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर, ये इसकी क्या है बच्चों, भुजाएं हैं। ओके, अब अगर मुझे इस समकोण त्रिभुज का, इस त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल निकालना है तो मैं कैसे निकाल सकता हूं? त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल, ये इसको मैं निकाल सकता हूं एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई। ये मैंने आपको बताया था, इससे जो पिछली क्लास हुई थी समांतर चतुर्भुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल वाली, उसमें मैंने आपको त्रिभुज के क्षेत्रफल का यही सूत्र बताया था, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई बताया था। अब क्या है बच्चों कि यहाँ पर एक बटे दो, अब आधार कितना है जरा बताना तो, आधार कितना है बोलो जल्दी से। अगर आधार आप लेते हो पांच सेंटीमीटर तो ऊंचाई कितनी हो जाएगी, बारह सेंटीमीटर। और अगर आप बारह सेंटीमीटर को आधार लेते हो तो ऊंचाई कितनी हो जाएगी, पांच सेंटीमीटर हो जाएगी। तो एक बटे दो गुणा आधार कितना, बारह, और गुणा ऊंचाई कितनी, पांच। तो यहां से कितना होगा देखो, दो एकम दो, दो छिक्का बारह, और छह पंजे कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया। अब बात ये आती है कि भाई जब हमारे पास सूत्र था पहले से ही त्रिभुज के क्षेत्रफल का, तो हीरोन जी के सूत्र की क्या जरूरत पड़ी? तो बेटा देखो, आपको समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, वो भी आप निकाल सकते हो। क्यों? क्योंकि <clears throat> समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का भी हमारे पास सूत्र होता है, है कि नहीं? मान लीजिए जैसे कि आपका समबाहु त्रिभुज है, अगर मुझे इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो वो भी मैं निकाल सकता हूँ। कैसे भाई? ये दस सेंटीमीटर भुजा है, ये दस हो गई, ये दस हो गई, तीनों भुजाएं आपस में बराबर बराबर है, ठीक है। आपको पता है समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। बेटा समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र बताना तो देखता हूं कौन कौन बच्चे बताते हैं जल्दी से। यस बताइए फटाफट, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? अगर समबाहु त्रिभुज की भुजा है ए, मान लीजिए समबाहु त्रिभुज की भुजा ए है, तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा? क्या होगा उसका क्षेत्रफल? उसका क्षेत्रफल हो जाएगा बेटा रूट तीन बटे चार और जो भी उसकी भुजा है भुजा का वर्ग, ठीक है, यही होता है। अब यहाँ पर भुजा कितनी है, ए बराबर दिया हुआ है यहाँ पर दस, ए बराबर कितना दिया हुआ है, दस दिया हुआ है, तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा, रूट तीन बटे में चार <coughs> सॉरी, और ए की जगह पे कितना रख दोगे, चार, दस रख दोगे, ठीक है, ए की जगह पे हमने कितना रख दिया दस, और दस का क्या कर दिया वर्ग, तो ये कितना हो जाएगा रूट तीन बटे चार, और देखो दस गुणा दस हो जाएगा ये, दस गुणा दस, ठीक है। तो कितना आएगा चार एकम चार, चार सॉरी हम्म दो दूनी चार, दो पंजे दस, दो एकम दो, दो पंजे दस, मतलब ये आ जाएगा आपके पास पच्चीस रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, ये आ गया। तो ये आ गया आपके इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। जब अगर समकोण त्रिभुज होगा तो भी हम सूत्र से निकाल सकते हैं, जब समबाहु त्रिभुज होगा तब भी हम निकाल सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन आती है बेटा, और वो कंडीशन ये है कि जब विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना होगा तब आप क्या करोगे? क्या तब आप ये वाला सूत्र लगा पाओगे? नहीं। या फिर आप एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई वाला सूत्र लगा पाओगे? नहीं, वो भी नहीं लगा सकते, क्योंकि आपको ऊंचाई ही नहीं पता होगी। मान लो आपका एक त्रिभुज कुछ इस तरीके का है, ये देखो आपका ये एक त्रिभुज है जिसकी एक भुजा है तीन सेंटीमीटर, एक भुजा है चार सेंटीमीटर और एक भुजा है सात सेंटी सॉरी सात की बजाय छह ले लो, हाँ एक भुजा है छह सेंटीमीटर, ठीक है, समझ में आ रहा है? छह और तीन नौ, छह चार दस, चार और तीन सात, हाँ ठीक है। तो अब क्या है, मान लो अगर आपको इसका क्षेत्रफल निकालना है तो आप कैसे निकालोगे, क्या तरीका लगा सकते हो, क्या कर सकते हो यहाँ पे बताओ। अगर आपको इसका क्षेत्रफल निकालना है तो आप क्या करोगे, क्योंकि देखो अगर आप इसको आधार लोगे तो ऊंचाई यहाँ से ये होगी ना, ऊंचाई तो ये होगी ऊंचाई, पर क्या आपको ऊंचाई पता है? नहीं पता। अगर आप इस वाली भुजा को आधार लेते हो तो क्या आपको इसकी ऊंचाई पता है? क्योंकि फिर ऊंचाई क्या हो जाएगी, ये यहाँ से ऐसे होगी, ये भी आपको नहीं पता। अगर आप इसको तीसरी वाली भुजा को आधार मानते हो, मान लो अगर आप तीसरी वाली भुजा को आधार मानते हो तो फिर ऊंचाई क्या होगी, जो यहाँ से लंब डाला जाएगा ऐसे, है ना, जो यहाँ से लंब डाला जाएगा वो ऊंचाई होगी। कहने का मतलब ये है कि आपको आधार तो पता है पर आपको बेटा ऊंचाई नहीं पता, और आप निकाल भी नहीं सकते ऊंचाई निकालने का, क्योंकि यहाँ पर कोई तरीका ही नहीं है। तो इसलिए इस समस्या से निजात पाने के लिए हमें हीरोन जी ने अपना सूत्र बताया। हीरोन जी ने कहा कि तुम परेशान मत हो बेटा, मैं हूं, है ना। ये बात हीरोन जी ने कही और उन्होंने फिर अपना सूत्र बता दिया। तो हीरोन जी के बारे में जानना हमारा परम कर्तव्य है, ठीक है, कि हीरोन जी कौन थे, उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया, ये सारी बातें। तो बेटा देखो, हीरोन का जो जन्म हुआ था संभवतः मिस्र में अलेक्जेंड्रिया नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ पर हुआ था बच्चों? मिस्र में अलेक्जेंड्रिया नामक स्थान पर हुआ था, मिस्र में, ठीक है। उन्होंने अनुप्रायोगिक गणित यानी कि अप्लाइड मैथमेटिक्स पर कार्य किया था और उनका गणितीय और भौतिकीय विषयों पर कार्य इतना ज़्यादा और विभिन्न प्रकार का था कि उन्हें इन क्षेत्र का एक विश्व कोण संबंधी यानी कि एनसाइक्लोपेडिक लेखक समझा जाता था। मतलब उन्हें बहुत नॉलेज थी मैथ्स के बारे में भी और फिजिक्स के बारे में भी। उनका ज्यामितीय कार्य यानी कि उनका जो ज्योमेट्रिकल वर्क था, है ना, वो क्षेत्रमिति के लिए था, जिसमें हम लोग क्षेत्रफल या परिमाप वगैरह नापते हैं, उसकी समस्याओं से संबंधित था। यह कार्य तीन पुस्तकों में लिखा गया है। पुस्तक एक में क्या किया है, पहली पुस्तक में उन्होंने वर्गों के बारे में, आयतों के बारे में, त्रिभुजों के बारे में, समलंबों, अनेक प्रकार के विशिष्ट चतुर्भुजों के बारे में, समबहुभुजों के बारे में, वृत्तों के बारे में, क्षेत्रफलों, बेलनों, शंकुओं, गोलों इत्यादि के पृष्ठीय क्षेत्रफलों का वर्णन है, ठीक है। और इसी पुस्तक में बेटा देखो, इसी पुस्तक में उन्होंने क्या बताया है, हीरोन ने त्रिभुज की तीनों भुजाओं के पदों में उसके क्षेत्रफल का प्रसिद्ध, बच्चों प्रसिद्ध देख लो, सुप्रसिद्ध सुपरिचित सूत्र प्रतिपादित किया है। उन्होंने बिल्कुल वो सूत्र एकदम बताया है जो एकदम बहुत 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 ज्यादा फेमस है किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए। आप उस सूत्र से किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, चाहे कोई सा भी त्रिभुज हो, चाहे समबाहु हो, चाहे समकोण त्रिभुज हो या विषमबाहु हो, हीरोन जी के सूत्र से। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है ना, और क्योंकि हीरोन जी ने ही हमें उसके बारे में बताया था तो इसलिए उस सूत्र को हीरोन का सूत्र कहते हैं। भाई हीरोन ने बताया था तो हीरोन का सूत्र कहते हैं। अब क्या है हीरोन का सूत्र, ये मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए कि आपके पास क्या है, एक त्रिभुज है। ये आपके पास एक त्रिभुज है जिसकी तीन भुजाएं कौन कौन सी हैं, एक भुजा है ए, एक है बी और एक है सी। तो हीरोन जी का सूत्र कहता है कि जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल जो होगा वो क्या होगा, वो होगा वर्गमूल के अंदर, वर्गमूल के अंदर क्या होगा, S, S minus A, S minus B, S minus C, ये होगा S, S minus A, S minus B, S minus C. अब आप कहोगे देखो ए बी सी तो आपको पता चल रहा है कि क्या है, ए बी सी तो त्रिभुज की भुजाएं हैं, तो फिर ये एस क्या है? सवाल ये उठता है कि ये जो एस आया है नया, ये कहां से आ गया, ये क्या है? तो बच्चों आपको बता देता हूं, ये जो एस है, एस बराबर होता है त्रिभुज का अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप का मतलब आधा परिमाप। इसको हम क्या बोलते हैं, A plus B plus C. जब तीनों भुजाओं को जोड़ेंगे तो हमें पूरा परिमाप मिलेगा, जब तीनों भुजाओं को जोड़ देंगे तो पूरा परिमाप मिल जाएगा। और इसका फिर क्या कर दो, आधा कर दो, तो इससे आपको मिलेगा त्रिभुज का अर्ध परिमाप। तो ये क्या है बेटा, ये है आपके त्रिभुज का अर्ध परिमाप।
ये है त्रिभुज का बच्चों अर्ध परिमाप, ठीक है, आ रहा है सबको समझ में? तो अर्ध परिमाप यानी S बराबर क्या हो गया, A plus B plus C बटे दो, A plus B plus C बटे दो, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर अगर मान लो आपको इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो इस सूत्र से कैसे निकालोगे बताओ। ये आपके सामने त्रिभुज है, इसका क्षेत्रफल निकालना है तो आप यहाँ पर मान लो, देखो आपने क्या देखा कि भाई ए बराबर कितना है बत्तीस सेंटीमीटर, बी बराबर कितना है, बी बराबर है चौबीस सेंटीमीटर और सी बराबर कितना है, सी बराबर है चालीस सेंटीमीटर। सबसे पहला काम आपका है एस निकालने का। एस किस कैसे निकलता है, A plus B plus C बटे दो से। तो इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, देखो एस बराबर कितना हो जाएगा इस त्रिभुज के लिए, इस त्रिभुज के लिए होगा बत्तीस प्लस चौबीस प्लस चालीस और बटे में दो, तो कितना आएगा देखो, ये हो जाएगा चार और दो छः, फिर ये हो जाएगा चार और दो छः, छः और तीन कितना हो गया नौ, छियानवे बटे दो, यानी कितना हो जाएगा अड़तालीस आ जाएगा। ये ये कितना आ गया अड़तालीस आ गया। तो S का मान कितना आ गया आपके पास अड़तालीस। अब आप क्या किसका मान निकाल लो, S माइनस ए का, S माइनस बी का और S माइनस सी का। निकालो जल्दी से, बताओ कितना कितना आएगा। देखो S माइनस ए कितना आ जाएगा, S माइनस बी कितना आएगा और S माइनस सी कितना आएगा, निकालो जल्दी से। S माइनस ए निकालो पहले। तो देखो S का मान है 48, तो तीनों जगह 48 लिख देते हैं, 48 48 48, ठीक है। अब S minus A, S minus A कितना है 48 माइनस बत्तीस, ठीक है। फिर S माइनस बी यानी 48 माइनस चौबीस, फिर S माइनस सी यानी 48 माइनस चालीस। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, 48 में से 32 घटाओ, तो देखो 8 में से 2 जाएगा 6, 4 में से 3 गया 1, ठीक है। ये कितना आएगा, 8 में से 4 गया 4 और 4 में से 2 गया 2, ये आ जाएगा आपके पास कितना 8, ठीक है। ये तीनों मान निकल गए। अब देखो S का मान भी मुझे पता है कितना है 48, S माइनस ए भी पता है, S माइनस बी भी पता है, S माइनस सी, सारे मान पता है। तो <clears throat> हम क्या करेंगे, यहाँ इस सूत्र में मान रख देते हैं उठा के। बताओ कितना आएगा त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल सूत्र के अंदर मान रखते हैं। देखो S की जगह पे क्या रख दिया, ये रहा 48, फिर गुणा S minus A, S minus B, S minus C, ये रहे 16, 24 और 8, तो यहाँ पे रख देते हैं 16, 24 और 8, ठीक है। अब इसको बस सरल करना है ध्यान से। तो देखो 48 को क्या लिख सकते हो बच्चों, 48 को लिख सकते हो 16 तिया 48, 16 कम 16, 16 दूनी बत्तीस, 16 तिया 48, और ये वाला 16 भी है, ठीक है। अच्छा 24 को क्या लिख सकते हो, 24 को लिख सकते हो तीन अट्ठे चौबीस, चौबीस को तीन अट्ठे चौबीस लिख सकते हैं और बाकी आठ है ही है एक। अब देखो दो दो के जोड़े बन गए यहाँ पे, यहाँ पे देखो दो दो के जोड़े बन चुके हैं। देखो दो बार सोलह ये रहा, ठीक है, तो इसमें से एक बार है ना, इसमें से एक बार सोलह बाहर आ जाएगा, ठीक है। कहाँ लिखूं, यहाँ लिख देता हूँ। देखो यहाँ से आपके पास त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर आ जाएगा, देखो एक तो सोलह आ जाएगा, ठीक है, फिर देखो तीन भी दो बार आ रहा है, तीन भी दो बार आ रहा है, तो उसमें से एक बार तीन आ गया बाहर। और देखो आठ भी कितनी बार है, दो बार, ये रहा, आठ भी कितनी बार है, दो बार है, तो उसमें से एक आठ भी आ गया। तीनों की गुणा कर दो, कितना हो जाएगा सोलह और आठ तिया हो जाएगा चौबीस, तो ये हो जाएगा सोलह चौका चौंसठ का चार, हासिल लगा छः, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और छः कितना हो गया अड़तीस, तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आ जाएगा क्षेत्रफल। बताओ सारे बच्चों को समझ में आ गया? हाँ जी, सारे बच्चों को समझ में आ गया हीरोन का सूत्र क्या है, कैसे करना है, क्या क्या चीजें हैं, सारे बच्चों को क्लियर है? बताओ, बोलो बच्चों जल्दी से, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी बच्चे को? हाँ जी, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी बच्चे को? ये बहुत ज़रूरी है बेटा, ये बहुत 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 ज़रूरी है, ठीक है। हीरोन का सूत्र हम लोग पढ़ रहे हैं, आ गया सबको समझ में? चलो अब हम लोग करेंगे बच्चों क्विज, तो <clears throat> तैयार हो जाइए क्विज के लिए। क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आने वाला है और आप लोग आंसर करेंगे, ठीक। मैंने आपको पूरा एक सवाल अच्छे से समझा दिया कैसे करना है। रेडी? तो ये रहा सवाल, बताओ क्या है इसका जवाब। देखो क्या कहा जा रहा है, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। किसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है? जिसकी भुजाएं सत्रह सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर और पंद्रह सेंटीमीटर है। तीनों भुजाएं दी गई हैं। अब आप बताओ क्या होगा क्षेत्रफल। चार विकल्प है ए बी सी डी, बताइए कौन सा सही है। उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बच्चों देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, फिर से वही बात मैं कहूंगा कि देखो आपको ए का मान पता है, आपको बी का मान पता है, आपको सी का भी मान पता है, तो तीनों मान उठा के रख दो और बस आंसर बताओ फिर कितना आएगा। सत्रह, आठ और पंद्रह सेंटीमीटर, ए बी सी तीनों आपको पता है। चलिए करें, देखो कैसे करेंगे। ए बराबर कितना है, ए बराबर है सत्रह, बी बराबर कितना है आठ, सी बराबर कितना है पंद्रह। तो सबसे पहले तो निकालो S, A plus B plus C बटे में दो, यानी ये कितना हो जाएगा सत्रह प्लस आठ प्लस पंद्रह बटे में दो, कितना हो जाएगा देखो <clears throat> सत्रह पंद्रह कितना हो जाएगा, पाँच सात पाँच बारह का दो हासिल लगा एक, बत्तीस, बत्तीस और आठ कितना हो जाएगा चालीस, चालीस बटे दो, चालीस बटे दो का मतलब ये आ गया बीस, है ना, <coughs> ये बीस आ गया। अब आप निकालोगे S minus A, S minus B और एस माइनस सी, ये कितना कितना आएगा, देखो एस आ रहा है आपका बीस, तो तीनों जगह आपने बीस लिख लिया, तीनों जगह आपने क्या किया बीस लिख लिया। अब सत्रह आठ और पंद्रह इसको घटा देते हैं, सत्रह आठ और पंद्रह, तो बीस में से सत्रह जाएगा तीन, आठ जाएगा तो बारह, पंद्रह जाएगा तो पाँच, ठीक है। अब आपका जो सूत्र है वो क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्गमूल के अंदर S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। बेटा दस बार सूत्र लिख लो याद हो जाएगा, ठीक है, कम से कम दस बार सूत्र लिख लो तो याद हो ही जाएगा। अब यहाँ पर मान रख देते हैं, देखो वर्गमूल के अंदर एस का मान कितना आया है बीस, और ये कितना है तीन बारह और पाँच, तो ये है आपका बीस, ये है आपका तीन, ये है आपका बारह और ये है आपका पाँच, ठीक है। अब देखो बी, बीस को क्या लिख सकते हो, पाँच चौक बीस, बीस को क्या लिख सकते हैं चार पंजे बीस, ठीक है, और ये वाला पाँच को इसके साथ ही लिख लेते हैं, ठीक है। अच्छा तीन तो तीन है ही है, बारह को क्या लिख सकते हो, बारह को लिख सकते हो बेटा चार तिया बारह या तीन चौक बारह, ऐसे लिख सकते हो ना। बताओ बारह को क्या लिख सकते हो, चार तिया बारह या कह लो कि तीन चौक बारह, तो इसको मैंने लिख दिया तीन और गुणा में चार, ठीक है। अब देखो दो बार पाँच में से क्या होगा, एक पाँच बाहर आ जाएगा, जो क्षेत्रफल आएगा उसमें क्या होगा, त्रिभुज के क्षेत्रफल में एक पाँच आ जाएगा, ठीक है। ये जो चार है इस चार का वर्गमूल कितना आएगा, दो आएगा, चार का वर्गमूल दो आ जाएगा। दो बार देखो तीन है तो दो बार तीन है, इसका मतलब उसमें से भी क्या होगा, एक बार तीन आ जाएगा, और एक बार चार है तो उसमें से भी क्या होगा, एक बार दो आ जाएगा। तो कितना हो जाएगा देखो, पाँच दूनी दस, तीन दूनी छः और दस छिंग साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, है ना, साठ सेंटीमीटर स्क्वायर या साठ वर्ग सेंटीमीटर। ये रहा बी ऑप्शन आपका सही है। बेटा देखो मैं ये नहीं चाहता कि आप तमाम सवाल करो और जब अल्टीमेटली आपसे सवाल करने के लिए कहा जाए तो आपसे एक भी सवाल ना हो, मैं ये चीज़ नहीं चाहता। मैं ये चाहता हूँ कि चाहे आप पांच ही सवाल करो, पर वो पांच सवाल ऐसे करो कि आपसे कभी भी कोई भी सवाल करवा लिया जाए तो आप खुद से कर पाओ। अमित सर का सिर्फ यही मोटिव है, ठीक है।
समझ रहे हो बात को? मान लो आपने भेड़ चाल में कई सारे सवाल कर लिए, लेकिन खुद से आपसे एक सवाल भी नहीं हो पा रहा, तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा है? बताओ फिर उस चीज़ का कोई फ़ायदा है क्या? मुझे तो नहीं लगता कोई फ़ायदा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बच्चों आ, आपको जैसा कि पता है कि क्लास नाइन्थ के लिए बच्चों HAASIL BATCH जो है ये 15 मार्च से शुरू हो चुका है। कब से शुरू हुआ है बेटा? 15 मार्च से शुरू हो चुका है। खैर आज तो 19 तारीख हो गई, कोई बात नहीं है ना। लेकिन अभी क्या है कि दो ही तीन दिन हुए हैं, ज़्यादा नहीं हुए, ठीक है, तीन चार दिन मान लो, क्योंकि बीच में तो होली ही थी, अभी कल होली भी थी तो होली की भी छुट्टी थी, तो कोई ऐसी बात नहीं है, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो अभी भी आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। ये सभी टीचर्स आपको HAASIL BATCH में पढ़ा रहे हैं। जैसे सबसे पहले तो आपके प्यारे, आपके अपने, आपके दुलारे अमित सर हैं, ठीक है। उसके बाद रुचि मैम है, पूजा मैम है, राधिका मैम है, निष्ठा मैम है, बिलाल सर है, कमल सर, भूमिका मैम, निकिता मैम, सब आपको बच्चों पूरी तल्लीनता के साथ पढ़ा रहे हैं, पूरे मनोयोग के साथ पढ़ा रहे हैं। और यही बात है कि बच्चों आप भी इस HAASIL BATCH को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर मैं आपको ये बताऊँ कि भाई क्या फीचर्स हैं इसके, तो बेटा HAASIL BATCH के फीचर ये हैं कि इसमें आपको डेली होमवर्क मिलता है। जब रोज़ प्रैक्टिस करोगे तो तब तक, जब तक एग्जाम आएँगे तब तक तो सोचो कितनी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो होमवर्क मिलता है रोज़, ठीक है। हर सब्जेक्ट में हर एक चैप्टर के आपको नोट्स मिलते हैं, और वो नोट्स आपको बताऊँ कि हम जैसे टीचर्स ने ही बनाए हैं, ठीक है। जो हमारे डाउटनट में और टीचर्स हैं उन्होंने ही वो नोट्स बनाए हैं, और बहुत सोच समझकर एक एक चीज़ पूरा बच्चों के हिसाब से, ताकि उन्हें आसानी से समझ में आ जाए, तब बता, बनाए हैं, ठीक है। और हर हफ्ते बेटा आपके टेस्ट होंगे। डाउट सॉल्विंग, आपका कोई डाउट नहीं बचेगा। वैसे तो टीचर्स की तरफ से पूरी कोशिश रहती है कि आपको कोई डाउट आए ही नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप अपना डाउट सुबह छः बजे से लेकर रात को बारह बजे तक किसी भी समय पूछ सकते हैं, और केवल दो मिनट के अंदर आपका जो भी डाउट है वो सॉल्व करके बता दिया जाएगा। ये है, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, जिस पर आप इस कोर्स के बारे में जो भी जानकारी चाहें वो ले सकते हैं। तो हमारा जो ये कोर्स है बेटा, इस HAASIL BATCH के बारे में मैं आपको बता दूँ कि आपको अगर कोई भी जानकारी चाहिए, फीस कितनी है, टाइम टेबल क्या होगा, और भी आपके दिमाग में सवाल होंगे, तो वो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं, zero one two four seven one five eight two five zero. Okay, ठीक है। चलिए तो आप में से कौन-कौन बच्चे चाहते हैं Haasil Batch Join करना? आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। वीआईपी कोर्स में दिलचस्पी है, interested in VIP course, okay. चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों और बात करते हैं उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं 12, 16 और 20 हैं। हमने हीरोन का सूत्र पढ़ लिया है। अब जब हमने हीरोन का सूत्र पढ़ लिया है तो अब हमें दिक्कत नहीं होगी किसी भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने में। बताओ, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं 12 सेंटीमीटर, 16 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है। <coughs> सॉरी, बताओ बच्चों, मैं देख रहा हूं कौन-कौन बच्चे आंसर कर रहे हैं। आपको ए बी सी के मान दिए हैं, अब कुछ नहीं करना बेटा, एस निकालना है, फिर उसके बाद S minus A, S minus B, S minus C निकालो और सारा मान उठा के सूत्र में रख दो, बस। ठीक है, तो देखो ए का मान आपको कितना दिया हुआ है, ए बराबर है बच्चों 12, बी बराबर कितना है 16, सी बराबर कितना है 20। तो आपने सबसे पहले एस निकाला, एस कितना हो जाएगा, A plus B plus C बटे में 2, यानी कि ये कितना हो जाएगा यहाँ से 12 प्लस 16 प्लस 20 बटे में 2, तो कितना हो जाएगा देखो 16 और 12 कितने होते हैं, 6 और 2 8, 12 12 24 और 4 कितने हो जाएंगे 28, 28 और 20 कितने हो गए 48, 48 बटे 2 यानी कि आ गया आपके पास 24। कितना आ जाएगा 24 आ जाएगा। इसके बाद बेटा अब देखो एस माइनस ए निकाला, एस माइनस बी निकाला और एस माइनस सी निकाला। एस 24 है तो तीनों जगह हमने 24 24 24 लिख लिया, 24 में से 12 घटा दिया, 24 में से 16 घटा दिया, 24 में से 20 घटा दिया। 12 घटाओगे 12 आएगा, 16 घटाओगे 8 आएगा और 20 घटाओगे तो 4 आएगा। ठीक है, अब आपके पास सूत्र क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है वर्गमूल के अंदर S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यही होता है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा बच्चों, वर्गमूल के अंदर देखो 12 हो जाएगा, सॉरी एस का मान तो कितना है 24, ठीक है, तो ये हो गया आपका 24 गुणा, फिर कितना हो जाएगा 12 गुणा 8 और गुणा 4, ये हो गया। अब आप यहाँ से बताइए कितना आएगा, देखो यहाँ से आपके पास कितना हो जाएगा, 24 को लिख सकते हो चौबीस को क्या लिख सकते हो, आ, दो गुणा बारह, क्योंकि बारह दूनी चौबीस, और ये वाला बारह है ही है। आठ को लिख सकते हो चार गुणा दो, चार दूनी आठ, और गुणा में चार है ही है। अब देखो इसमें से कॉमन क्या क्या आ रहा है। देखो ये देखो दो बार बारह है तो एक बार बारह आ जाएगा, गुणा दो बार बारह है तो एक बार बारह आ गया, ठीक है। एक ये रहा दो और एक ये रहा दो, तो इसमें से एक दो आ गया। एक चार ये रहा, एक चार ये रहा, तो इसमें से एक चार आ गया। कितना हो जाएगा आपके पास ये बताना जरा, बारह दूनी चौबीस और चौबीस चौका कितना होगा बताओ, या चार दूनी आठ, बारह अट्ठे छियानवे, यह हो जाएगा बारह अट्ठे छियानवे, छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। और मात्रक लिखना मत भूल जाना, सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया आपके त्रिभुज का क्षेत्रफल। ये क्या आ गया बच्चों, आपके त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, 96 सेंटीमीटर स्क्वायर। कितने बच्चों का सही है, कितने बच्चों का सही है भाई, सबका यही है या कुछ और है बताओ, सबका यही है या फिर कुछ और है? सबका यही है, करेक्ट है। चलो अब आगे बढ़ते हैं और अगला एक सवाल करते हैं। ये कह रहे हैं एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात चार पाँच तीन है, परिमाप छियानवे सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल बताइए क्या होगा। यहाँ पर आपको सीधा भुजाएं नहीं दी, अब यहाँ पर आपको भुजाओं का अनुपात दिया है और आपको परिमाप दिया है। तो पहले आप भुजाएं निकालेंगे फिर आप क्षेत्रफल निकालेंगे। बताओ कैसे करोगे? पहले आप निकालेंगे भुजाओं के अनुपात से भुजाएं और फिर आप निकालेंगे क्षेत्रफल। बताइए कितना आएगा, चार अनुपात पांच अनुपात। देखो बेटा इसके लिए आपको एक उभयनिष्ठ गुणनखंड मानना पड़ेगा x, जो तीनों में हो। मतलब पहली भुजा अगर आप चार एक्स लोगे तो दूसरी हो जाएगी पांच एक्स और तीसरी हो जाएगी तीन एक्स, क्योंकि x जो है वो तीनों में रहेगा, तभी तो अनुपात चार पांच तीन आएगा, वरना कैसे आएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर मान लेते हैं, देखो माना पहली भुजा, माना पहली भुजा, देखो अनुपात के हिसाब से ही हमने माना, वो क्या हो जाएगा चार गुणा एक्स। तो दूसरी क्या हो जाएगी, दूसरी भुजा, दूसरी भुजा क्या है, देखो पांच है तो ये हो जाएगा पांच गुणा एक्स। ठीक है, अब क्या होगा बेटा, तीसरी भुजा बताओ, तीसरी भुजा, तीसरी भुजा कितनी हो जाएगी? देखो यहाँ पे है तीन, तीन है ना, तो कितना हो जाएगा? तीन गुणा में एक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों? तीन गुणा में एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से कितना होगा बेटा? ये हो गया आपके पास चार एक्स, ये हो गया आपके पास पाँच एक्स और ये हो गया आपके पास तीन एक्स। ठीक है, अब परिमाप का क्या मतलब होता है बेटा? परिमाप का मतलब होता है कि तीनों भुजाओं को जोड़ दो, यही तो होता है परिमाप का मतलब। परिमाप दिया है इन्होंने छियानवे, तो मतलब चार एक्स, पाँच एक्स और तीन एक्स, तीनों को हमने क्या कर दिया? जोड़ दिया। चार एक्स, पाँच एक्स, तीन एक्स, तीनों को हमने जोड़ दिया, तो कितना हो जाएगा? चार और पाँच नौ, नौ और तीन बारह, तो ये आ जाएगा आपके पास बारह एक्स बराबर कितना? छियानवे। ठीक है, तो x बराबर कितना आ जाएगा? छियानवे बटे बारह। X बराबर कितना आ जाएगा? छियानवे बटे बारह, यानी कि x बराबर कितना आ जाएगा? बारह अट्ठे छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, x का मान आ गया आठ। अब यहां से तीनों भुजाएं निकालो, चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है, फिर पांच अट्ठे चालीस, फिर कितना होगा? तीन अट्ठे चौबीस। ठीक है, और हमारा अर्ध परिमाप क्या होगा, यानी कि S। बेटा S का मान कितना आएगा? S का मान आएगा P बटे दो। P क्या होता है? पूरा का पूरा परिमाप जो आपको यहाँ पे दिया था, ये छियानवे, यही तो है पूरा का पूरा परिमाप। तो इसका आप क्या कर दो, आधा कर दो, तो ये आपके पास कितना आ जाएगा? अड़तालीस आ जाएगा, फोर्टी एट। ठीक है, अब देखो आपके पास सारी चीजें हैं, आपके पास ए भी है, बी है, सी है और एस भी है। तो अब आप निकालो S minus A, S minus B और एस माइनस सी। अच्छा सवाल है बेटा ये, और आपको बता दूं एग्जाम में इस तरह के सवाल के पूछे जाने की संभावना ज्यादा होती है, इस तरह का जो क्वेश्चन होता है, तभी तो हम लोग मोस्ट Important Questions कर रहे हैं और आपको पता भी चल रहा होगा। तो एस माइनस ए कितना आएगा? देखो अड़तालीस अड़तालीस अड़तालीस, इसमें से घटा दिया बत्तीस, इसमें से घटा दिया चालीस, इसमें से घटा दिया चौबीस, बत्तीस घटाया आठ कितना आएगा? सोलह आएगा, है ना। बत्तीस घटाओगे तो कितना आएगा? सोलह। ये आपके पास आ गया कितना? सोलह।
और ये आ जाएगा आपके पास आठ और ये आ जाएगा आपके पास चौबीस। ठीक है, तीनों के मान पता है। अब S minus A, S minus B, S minus C, ठीक है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा वर्गमूल के अंदर, ये होता है बच्चों S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होगा, एस। एस कितना है बच्चों बताना, एस है हमारा 48, तो ये हो जाएगा 48 इंटू ये कितना कितना आ रहा है, 16, 8 और 24, 16, 8 और 24। अब देखो कैसे लिखेंगे इसको, 48 को कैसे लिख सकते हो, तीन सोलह तिया अड़तालीस, फिर ये वाला 16, फिर 8 को लिख सकते हो कितना, चार गुणा दो, और 24 को क्या लिख सकते हो, तीन अट्ठे चौबीस। ठीक है, आ रहा है समझ में। अब देखो एक बार तीन ये रहा, एक बार तीन ये रहा, तो कितना आ जाएगा बताना जरा, कितना कितना आ जाएगा, तीन और तीन से। या इसको ऐसे ना करके आप और कैसे कर सकते हो भाई, चौबीस को लिख लिया आपने आठ दिया चौबीस, आठ को लिख लिया आपने चार दूनी आठ, ठीक है। हाँ इसको चौबीस को आप लिख सकते हो आठ दिया चौबीस, हाँ उसको मत तोड़ो, यस ये देखो इसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। देखिए आठ को तो आप ऐसे ही रहने दो, ये वाला जो आठ है इसको तो ऐसे ही रहने दो, चौबीस को लिख लो तीन अट्ठे चौबीस। अब देखो दो बार सोलह है तो एक बार सोलह आ गया, एक बार आठ ये रहा, एक बार आठ ये रहा, तो इसमें से एक आठ आ गया, एक तीन ये रहा, एक तीन ये रहा, तो इसमें से एक तीन भी आ गया। तीनों की क्या कर दो गुणा, सोलह गुणा आठ तिया चौबीस, तो ये कितना हो जाएगा सोलह चौका चौंसठ, और ये आ जाएगा तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। यानी कि आपका कौन सा विकल्प सही है, पहला, पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही है। तो पहली भुजा, दूसरी भुजा, तीसरी भुजा हमें तीनों नहीं पता थी, पहले हमने वो निकाली, फिर हमने क्या किया, सूत्र लगाया। ओके, समझ में आ रहा है सबको ये क्वेश्चन? अच्छा सवाल था बेटा ये। चलो अगला सवाल करते हैं अब, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं <clears throat> इसमें कह रहे हैं एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी दो भुजाएं आठ सेंटीमीटर ग्यारह सेंटीमीटर है और जिसका परिमाप कितना है बत्तीस सेंटीमीटर है। बताओ कैसे करोगे? हीरोन के सूत्र पर यह सवाल है। एक भुजा कितनी है ग्यारह, दूसरी भुजा कितनी है आठ, तीसरी भुजा हमें नहीं पता, लेकिन उन्होंने हमें परिमाप दिया है। अब परिमाप क्या होता है बच्चों बताना जरा, परिमाप क्या होता है?
परिमाप होता है बच्चों P, यानी कि पेरीमीटर। और ये कैसे निकाला जाता है? तीनों भुजाओं को ऐड करने से, मतलब तीनों भुजाओं को जोड़ने से। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हो, A plus B plus C. अब दो भुजाएं तो पता है आठ और ग्यारह, तो हमने मान लिया कि एक है आठ, बी का मान है ग्यारह, सी हमें नहीं पता। और परिमाप कितना दिया है? बत्तीस दिया हुआ है, ठीक है। यहां से सी कितना आ जाएगा? बत्तीस, और इसमें से क्या घटा दो, ग्यारह और आठ उन्नीस, तो कितना आ जाएगा सी बराबर बारह में से नौ जाएगा तीन, दो में से एक गया एक, तेरह आ जाएगा, तेरह सेंटीमीटर। तीसरी जो भुजा है वो कितनी है? तेरह सेंटीमीटर है। अब यहां से निकालते हैं बच्चों अर्ध परिमाप। अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप जिसे हम कहते हैं एस। बेटा आधा परिमाप, अर्ध परिमाप का मतलब क्या है? आधा परिमाप। वो क्या होगा? पूरे परिमाप यानी पी का आधा, पी बटे दो हो जाएगा। तो पूरा का पूरा परिमाप कितना है? बत्तीस है, तो बत्तीस का क्या हो गया? आधा, ये कितना आ गया? सोलह। एस का मान कितना आ गया? सोलह आ गया, <coughs> ठीक है। एस का मान कितना आ गया? सोलह। अब एस बराबर सोलह आ गया, सी बराबर तेरह है, बी बराबर कितना है? आठ है, सॉरी ग्यारह है, ए बराबर आठ है। तो हम निकाल लेंगे S minus A, S minus B, S minus C. कितना कितना आएगा ये बताओ? ये हो जाएगा सोलह माइनस आठ, सोलह माइनस ग्यारह, और ये हो जाएगा सोलह माइनस तेरह, ठीक है। तो कितना आएगा? आठ आएगा, यहाँ से पाँच और यहाँ से तीन, ठीक है। अब बच्चों सूत्र जानते हो आप हीरोन का, त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वर्गमूल के अंदर S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यही होता है वर्गमूल के अंदर S, S minus A, S minus B, S minus C. तो यहाँ से कितना हो जाएगा वर्गमूल के अंदर, देखो एस का मान तो कितना है सोलह, सोलह आ गया, और ये आया है आठ, पाँच और तीन, यहाँ पे हम लिख देंगे आठ, पाँच और तीन, ठीक है। अब देखो सोलह का वर्गमूल चार बाहर आ जाएगा, सोलह का वर्गमूल तो हो गया चार, आठ का क्या लिख सकते हो, आठ को लिख सकते हो चार गुणा दो, क्योंकि चार दूनी आठ होता है। फिर क्या है पाँच और तीन, इसको ऐसे ही रहने देते हैं, पाँच है और तीन है, तो यहाँ से कितना आ जाएगा चार, और यहाँ से देखो ये वाला क्या है चार, इस चार का वर्गमूल हो जाएगा दो, और वर्गमूल के अंदर कितना बचा दो पंजे दस दिया तीस, और चार दूनी कितना होगा आठ।
तो यह हो गया आठ अंडर रूट के अंदर तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, आठ रूट तीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है बच्चों? बताओ। हीरोन का सूत्र हम लोग पढ़ रहे हैं, बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, एक एक चीज को ध्यान से क्लियर करते हुए चल रहे हैं, ठीक है। सबको क्लियर है बच्चों? चलो अब एक क्विज और करते हैं, let's do one more quiz. एक क्विज का क्वेश्चन और करते हैं, फिर उसके बाद जो है आज की क्लास खत्म हो जाएगी। तो बेटा एक सवाल बताओ क्या है? हाँ जी, एक त्रिभुजाकार भूखंड की भुजाओं का अनुपात तीन पाँच सात है और उसका परिमाप तीन सौ मीटर है, इस भूखंड का क्षेत्रफल बताइए क्या होगा। यही बेटा क्विज का सवाल है, समझ लो। बताओ, यही है आपके क्विज का सवाल, बताइए क्या होगा बच्चों आंसर। इस तरह का सवाल मैं आपको करा चुका हूं। अभी आपको एक क्वेश्चन ऐसा कराया था कि अगर आपको त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात दिया है, आपको परिमाप भी दिया है, तो उस भूखंड का यानी उस प्लॉट का क्षेत्रफल कैसे निकालोगे, बताओ जल्दी से, हीरोन के सूत्र से। <clears throat> तो करना क्या है बच्चों, देखो कर रहे हो सॉल्व कि नहीं बताओ। आपको तीनों की तीनों भुजाओं का अनुपात दिया हुआ है, तो आपने यहाँ पे मान लिया, माना पहली भुजा, ठीक है, आपने माना पहली भुजा, माना पहली भुजा बराबर कितना, अनुपात के हिसाब से तीन गुणा एक्स है। हमने तीन के साथ एक्स एक उभयनिष्ठ गुणनखंड लिया है जो तीनों में होगा। तो दूसरी भुजा क्या हो जाएगी, दूसरी भुजा, दूसरी भुजा क्या हो जाएगी बच्चों, पांच दिया है तो पांच गुणा एक्स। और फिर तीसरी भुजा क्या होगी, तीसरी भुजा क्या है, सात, तो सात गुणा एक्स। तो ये कितना आ गया आपके पास, तीन एक्स, ये कितना आ गया आपके पास, पाँच एक्स, और ये कितना आ गया आपके पास, सात एक्स। तीन एक्स, पाँच एक्स और सात एक्स, ये आ गया। अब आप मुझे बताइए कि यहाँ पर बच्चों क्या करेंगे, परिमाप का क्या मतलब होता है। देखो परिमाप का मतलब क्या होता है बच्चों, समझना जरा बात को। परिमाप यानी कि एस, सॉरी परिमाप यानी कि पी, एस तो होता है बेटा अर्ध परिमाप, ये पी, ये कितना दिया हुआ है, परिमाप दिया है आपको तीन सौ, ठीक है। तो परिमाप निकालते कैसे हैं? <coughs> बताइए। तीनों भुजाओं को जोड़ने से, यानी कि तीन एक्स, पांच एक्स और कितना, सात एक्स, इन तीनों को जोड़ने से हमने निकाला। ठीक है, कितना आ जाएगा, तीन और पाँच आठ, आठ सात पंद्रह एक्स बराबर कितना, तीन सौ। तो x बराबर कितना आ जाएगा, पंद्रह दूनी तीस, यानी कि x बराबर आ गया बीस। पंद्रह दूनी तीस यानी कि x बराबर आ गया बीस। अब ये x बराबर बीस यहाँ रख देते हैं तो कितना आ जाएगा, तीन गुणा बीस, बीस तिया साठ, और ये कितना हो जाएगा, पाँच गुणा बीस, यानी कि पाँच दूनी दस मतलब सौ, और सात गुणा बीस, सात दूनी चौदह यानी एक सौ चालीस, ये आ गया। उसके बाद क्या करेंगे बच्चों, अर्ध परिमाप निकालते हैं S। S क्या आएगा, पूरे परिमाप का आधा, यानी कि P बटे दो। पूरा परिमाप कितना है, तीन सौ, तो क्या हो जाएगा ये तीन सौ बटे दो, तीन सौ बटे दो यानी कि आ गया आपका डेढ़ सौ। ठीक है, अब आपने निकाला क्या, S minus A, S minus B और S minus C। S minus A, S minus B, S minus C। S का मान तो 150 है, तो तीनों जगह पर आपने 150 लिख लिया। S minus A, S minus B, S minus C, तीनों जगह आपने क्या लिख लिया, 150। इसके बाद क्या होगा बच्चों बताओ। देखो S minus ए 150 में से क्या घटाएंगे, ये A का मान है 60 जो है, ठीक है, ये B का मान कितना है 100 और C का मान कितना है 140। तो यहाँ से तो आ जाएगा 90, यहाँ से कितना आ जाएगा 50 और यहाँ से कितना आ जाएगा 10। ठीक है, अब आप क्या करोगे, अब आप सूत्र में मान उठा के रखोगे। सूत्र क्या होता है हीरोन का, त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है वर्गमूल के अंदर S, S minus A, S minus B और S minus C। तो यहाँ से वर्गमूल के अंदर कितना आ जाएगा, S का मान है 150 गुणा S minus A, S minus B, S minus C, नब्बे पचास और दस। यहाँ पे हमने लिख दिया नब्बे पचास और दस। अब देखो कैसे लिख लेंगे इसको, यहाँ देखो पंद्रह को क्या, ये 150 को क्या लिख सकते हो, इस 150 को लिख सकते हो तीन गुणा पाँच गुणा कितना दस, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। 150 को तीन पंजे पंद्रह और पंद्रह धाम 150। ठीक है, नब्बे को क्या लिख सकते हो, नौ गुणा दस। ठीक है, पचास को क्या लिख सकते हो, पाँच गुणा दस, और ये वाला दस है ही है।
अब देखो यहाँ से क्या आपका वर्गमूल से बाहर निकाल सकते हो। तो देखो एक बार पाँच ये रहा, एक बार पाँच ये रहा, दो बार पाँच है तो एक बार पाँच बाहर आ जाएगा, एक दो, दो बार दस है तो एक दस बाहर आ गया, ठीक है। और दो बार दस यहाँ पे भी है तो उसमें से भी एक बार दस बाहर आ गया, ठीक है। अब क्या हुआ, ये वाला जो नौ है तो नौ का वर्गमूल कितना होता है, तीन, नौ का वर्गमूल तीन, लेकिन ये वाला तीन तो बच गया वर्गमूल के अंदर अकेला, ये तीन अकेला बच गया, इसको हम अकेला ही लिख देते हैं ऐसे ही। तो यहाँ से कितना हो जाएगा, पाँच सौ, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह और सौ, पंद्रह सौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों, क्षेत्रफल हो जाएगा पंद्रह सौ रूट तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए आज के लिए प्यारे बच्चों बस इतना बहुत है, बाकी हम लोग पढ़ेंगे अब अगली क्लास में, यानी कि ट्यूसडे को, मंगलवार को, ठीक है। चलो तो बेटा आई होप कि आप सभी को मज़ा आया होगा आज की क्लास में और सभी ने अच्छे तरीके से सारी चीज़ें पढ़ ली होंगी, सबको मज़ा आ गया होगा। और बच्चों अगर मज़ा आया है, क्लास अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना ज़रूर से ज़रूर। जितने सारे बच्चे हैं ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि आज की क्लास कैसी लगी। तब तक अपना ध्यान रखो, take care, happy Holi once again, bye bye.